गुट मॉनिंग फ्रेंट्स आइम एड्वोकेट अमित कुमार गुपता अपने सर्च एंड सीजर की सिरीज में आज जो मैं लेक्चर रिकॉर्ड करने जा रहा हूं वो हमारा एर्थ लेक्चर है आज के लेक्चर में हम असेसी की ड्यूटी के बारे में डिस्कस करेंगे और जो सर्च टीम आती है और जो अथ्राइजड आफिसर होता है सर्च टीम में उसकी पावर्स के बारे में डिस्कस करेंगे जहां तक कि SSC's की duties का सवाल है सर्च के दोरान तो यह एज्यूम किया जाता है कि SSC जो है वो सर्च टीम के साथ पूरा कॉपरेट करेगा जदि हम डिपार्टमेंट के परसेप्शन से देखें तो डिपार्टमेंट SSC के कोपरेशन का मतलग यह समझता है कि SSC जादा से जादा अपनी इंकम का सेलेंडर कर दे हाला कि यह बिल्कुल भी सही नहीं है क्योंकि खाली वहीं इंकम पे डिपार्टमेंट टेक्स ले सकता है जिस income के respect में डिपार्टमेंट को सर्च के दौरान evidence मिला हो कि यह SSC की undisclosed income है बहराल जो SSC की duties हैं सर्च के दौरान सबसे पहले SSC की जम्मेवारी बनती है कि जो सर्च टीम SSC के हाँ visit किया है वो उस टीम का peaceful अपनी premises में entrance दे उनको आने दे और उनको आने के बाद SSC की ड्यूटी बनती है कि जहां जहां पे भी SSC के assets और valuables रखे हुए हैं उन receptables को recognize कराए identify कराए उसके बाद SSC की ड्यूटी बनती है कि जितने भी lockers, almiras हैं उनकी keys जो है वो department को provide कराए ताकि जो authorized officer है वो उसके अंदर जितने भी valuables हैं और जितने भी पर assets हैं उनकी inventory जो है वो department कर सके इसके बाद अससी की ड्यूटी बनती है कि जितने लोग भी SSC की family में हैं उन सब family को authorized officer को recognize कराए कि उन family member से SSC का ये relation है और SSC का उनसे क्या relation है ताकि जो है search team को एक पूरी और एक आईडिया हो जाए SSC के family के बारे में और जितने भी लोग वहां पर search के द्वरान होते हैं इसके बाद SSC की ये duty बनती है कि during the search किसी भी आदमी को अपनी premises में enter ना करने दे unauthorized person को वहां पर ना इंटर करने दे और किसी भी object को या किसी भी valuable thing को अपनी premises से भार जाने के लिए permission ना दे या कोई भी ऐसे attempt ना करें जिससे ये SSC कोशिश करें कि कोई भी चीज़ जो है कोई भी books papers valuables असेसी जो है वह अपनी premises से भार निकालने की कोशिश करें इसके बाद SSC की ये duty बनती है कि वह during the search कि पूरा department के साथ cooperate करें और इवन सर्च असेसी दे सकता है अपने बारे में वह प्रॉपर्ली डिपार्टमेंट को दे ताकि डिपार्टमेंट जो है वह पूरी तरीके से सच conclude कर सके दोस्तों ये तो एक SSC की broadly जमेवारी के बारे में मैंने आपको बताया जो उसकी ड्यूटी के बारे में किसी भी ऑफिसर के साथ मिस्भेव नहीं करना है तो ये जर्नल ड्यूटीज है एक SSC की जो कि उसको निभानी चाहिए जब भी SSC के यहां सर्च होती है अब बात आती है कि जो उत्राइज्ट ऑफिसर जो सर्च करने SSC के यहां आता है उसकी क्या-क्या पावर्स हैं तो इन पर देंडिंग में वैसल में या किसी वहिकल में जो है वो एंटर कर सकता है वहां पर जाने के बाद S.S.E. से उनकी चाबियां उनकी कीज जो भी उसके लॉकर्स हैं उनको S.S.E. से लेगा यदि S.S.E. उनकी चाबियां या कीज या और उनको ओपनर जो है उनको ना प्रोवाइड करा पाए तो authorized officer जो है वो अलमीरास को या जो भी जहां पर भी S.S.E. ने अपने assets को चिपाके रखा है जिसको वो नहीं खोल पारा तो वो authorized officer जो है वो force bully भी जो है वो उनको खोल सकता है इसके अलावा authorized officer जो है जो जहां पर जो भी असेट उसको मिलते हैं उन सब की are inventory कर सकता है और उन assets को seeze कर सकता है खाली authorized officer जो है वो stock in trade को seeze कर सकता जिसके अंदर असेसी वेपार करता है खाली stock in trade को जो है वह उसकी inventory करके एक copy अपने पास रखेगा और एक copy जो है वह SSC को authorized officer को देनी होती है इसके अलावा जो authorized officer होता है वो कुछ चीज़े ऐसी होती है जिनको वहां से move नहीं कर सकता तो उस case में authorized officer उन सारी चीजों के उपर एक identification mark कर सकता है और एक prohibition लगा सकता है कि SSC जो है वह इन चीजों को यहां से नहीं लाएगा या उनके साथ उनको डिस्प्लेस नहीं करेगा बिना officer की permission के बिना लेकिन जो authorized officer है वो stock in trade के लिए कोई भी prohibitory order पास नहीं कर सकता जो stock in trade होता है जिसके अंदर SSC जो है वह वेपार कर रहा होता है इसके अलावा authorized officer की यह power होती है कि वो जो भी जिस असेसी के हाँ department ने सर्च की है उस असेसी की peaceful तरीके से स्टेट्मेंट ले बिना उसको दवाव में लाए और असेसी की जमेदारी बनती है कि authorized officer को बड़ी peacefully और अपनी true statement जो है वो करवाई लेकिन इसके अंदर एक मैं नोट करना आपको बताना चाहता हूं एक direct ex force पे एक task force बना था जिसको विजय कहलकर साब ने head किया था उसके पैरा 3.27 में यह उन्होंने recommendation दिया था कि जितनी भी statements सर्च के दोरान होती है department को उसको video record करना चाहिए लेकिन यह recommendation जो है वो अभी तक practical life में नहीं लाए गई है जिसकी वज़े से statement की authenticity पर काफी सवाल उठते हैं और बाद में SSE जो है वो सच के बाद जो है वो उन statements को retract भी करता है यह प्ली लेके मेरी statement जो है वो दवाव में ले गई है यदि department इस practice को adopt करें इस committee की recommendations को माने और उसको properly video record करें तो जो statements हैं जो ली गई हैं उनकी court में बड़ी authenticity भड़ जाती है और जो भी pressure tactics department adopt करता है officers adopt करते statements को लेने में उनको उनसे भी बचा जा सकता है friends मैं उमीद करता हूं कि इस lecture में जो भी हमने assessi की duties और department की powers को discuss किया है यह आपको अपने professional practice में और general public को भी जब कभी भी उनके हां सर्च होती है तो सच को deal करने में आपकी मदद करेगी thank you friends